Scales of temperature, Taapkram k pemane. जितने भी प्रकार के पैमाने हैं हम सभी प्रकार की बात करेंगे, किसको किसमें कैसे कन्वर्ट करना, कहाँ से आता है फार्मूला, कैसे करते हैं और उसके ऊपर बेस्ड जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो सभी क्वेश्चन भी देखेंगे। तो आप शांति से पंद्रह बीस मिनट देखें ध्यान से, सभी आपका एकदम कोई भी कन्फ्यूज़न अगर रहा है तो क्लियर हो जाएगा। ओके, तापक्रम पैमाने में बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं ताप क्या होता है। तो ताप होता है साहब ऊष्मा प्रवाह की दिशा को निर्धारित करता है और ताप वस्तु की ऊष्मा का मापन करता है। तो हमको किसी की ऊष्मा का मापन करना है तो हम ताप की सहायता से बताते हैं। और ताप को मापने वाला कौन होता है, तो ताप को मापने वाला उपकरण आपका तापमापी या थर्मामीटर कहलाता है। अलग-अलग प्रकार के कई होते हैं, है ना। ये जैसे पारे वाला जनरली आपने देख रखा है, जनरली वही देखते हैं। आजकल डिजिटल भी आ गए हैं, थर्मल स्कैनर्स भी आपने देखे हैं, कई प्रकार के होते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पे पैमानों की, है ना। हमारे जो भी हम क्वेश्चन करते हैं, न्यूमेरिकल करते हैं, तब हमको इनका काम पड़ता है कि इससे इसमें कन्वर्ट करो, इसको इसमें कन्वर्ट करो, है ना। कभी आपको डिग्री Celsius में दे रखा होता है, कभी Fahrenheit में दे रखा होता है, लेकिन हम न्यूमेरिकल करते हैं तब हमें Kelvin में रखना होता है टेम्परेचर, है ना। तो कई को कन्फ्यूज़न रहता है कि किसमें कैसे बदलूँ, कहीं ना कहीं गलती हो जाती है, तो गलती की कोई गुंजाइश नहीं हो, उसके लिए शांति से पंद्रह मिनट देखो, समझ में आ जाएगा। ठीक है, देखो कोई भी पैमाना होता है तो उसके हम दो पॉइंट लेते हैं। एक होता है ये जल का जमना यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट लेते हैं, और एक उबलना, दो पॉइंट लेते हैं। इसके अंदर Fahrenheit में बत्तीस से दो सौ बारह के बीच में होता है, Celsius में ज़ीरो से लेके हंड्रेड के बीच में, और Kelvin में दो सौ तिहत्तर से लेके तीन सौ तिहत्तर के बीच में। ये मानक पैमाने हैं, आप चाहें उतना वैसे ले सकते हैं, आप आपकी पैमाना आपके हिसाब से भी बना सकते हैं। कोई जीरो से लेके हज़ार का बनाना चाहे बना सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। पर यहाँ पे बात मानक पैमानों की होती है जो प्रचलित होते हैं, जो सभी जगह मान्य है। ठीक है सब। अब इसके अंदर आप देखें सेंटीग्रेड, Fahrenheit, Kelvin, इसके अलावा दो और नाम कहीं ना कहीं आपको सुनने में दिखे जाएंगे, कभी शायद आपने नहीं सुने हो, लेकिन आगे अगर जाएंगे या कुछ इधर उधर कंपटीशन एग्जाम देंगे तो आपको नाम सुनने को मिल सकता है, तो ये भी ध्यान रखें। एक आता है Reaumur एवं एक आता है Rankine, है ना। Reaumur को आर से प्रदर्शित करते हैं और Rankine को आर ए से। जैसे डिग्री Celsius Fahrenheit आपने सुना है, बस वैसे ही ये भी हैं, है ना। जैसे Fahrenheit बत्तीस डिग्री Fahrenheit से लेके दो सौ बारह डिग्री के बीच चलेगा, तो आपका वैसा ही Reaumur जीरो से अस्सी के बीच में और Rankine चार सौ साठ से लेके छः सौ बहत्तर के बीच में। क्लियर। अब ये आप ना पूछ लें कि चार सौ साठ से छः सौ बहत्तर ही क्यों रखा, छः सौ इकहत्तर क्यों नहीं रखा, छः सौ तिहत्तर क्यों नहीं रखा, है ना। तो आ, आपका नाम श्याम है तो श्याम क्यों है भाई, पूछो अपने मम्मी पापा से क्यों है, है ना। तो यहाँ पे भी वही बात है, ये जो मानक पैमाने हैं जो रखे हैं निश्चित, वो हमको देखने हैं। तो बेतुके सवाल में ज़्यादा ध्यान न दें, आप काम पे ध्यान दें, ठीक है साहब। देखो आगे, एक तापक्रम पैमाना बनाने के लिए दो नियत बिंदु लिए जाते हैं। प्रथम नियत बिंदु जल का हिमांक बिंदु आइस पॉइंट होता है और न्यूनतम नियत बिंदु जिसको एल एफ पी भी शॉर्ट में कहेंगे हम, है ना। और दूसरा नियत बिंदु होता है जो कि जल का क्वथन बिंदु होता है, स्टीम पॉइंट, इसे उच्चतम नियत बिंदु यानी कि यू एफ पी शॉर्ट में बोलेंगे, यू एफ पी कहते हैं। Celsius स्केल में, इस स्केल में एल एफ पी यानी कि सबसे नीचे वाला आइस पॉइंट क्या कौन सा होगा, ज़ीरो डिग्री, और यू एफ पी होगा हंड्रेड डिग्री। वैसे ही Fahrenheit में बत्तीस और दो सौ बारह। अब एक चीज़ यहाँ पे यह ध्यान रखना कि Kelvin स्केल में जब बात करेंगे तब अंतर एक Kelvin और एक डिग्री Celsius का अंतर की अगर बात हो ना तो वहाँ पे ये समान होगा, लेकिन अगर आप Fahrenheit में बात करें तब तापक्रम में एक डिग्री Fahrenheit का परिवर्तन एक डिग्री Celsius परिवर्तन से कम होगा। क्यों? क्योंकि देखो आप अंतर यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना, जीरो से सौ के बीच में अंतर कितना है साहब, जीरो माइनस सौ करूँगा कितना आएगा, सौ आएगा लगभग, है ना। दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर में भी अंतर कितना है, सौ का है। तो जब भी अंतर की बात हो तब एक डिग्री Celsius जैसे किसी का बड़ा, अपन ने पहले भी numericals में देखा है कि किसी वस्तु का आपने जैसे ताप एक डिग्री Celsius बढ़ाया तो वो Kelvin में भी एक Kelvin बढ़ेगा, लेकिन Fahrenheit में डायरेक्ट एक नहीं मान सकते क्योंकि बत्तीस से दो सौ बारह का बीच का अंतर होता है एक सौ अस्सी, है ना। तो थोड़ा ध्यान रखेंगे यहाँ पे इस बात का। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आपके काम आएगा साहब, ये इसलिए मैंने रखा है कि आप स्क्रीनशॉट लेके इसको याद रखें। Celsius, Fahrenheit, फिर दो आपने नाम नहीं सुने हो, Reaumur और Rankine, तो ये भी लिख लेना, काम आ सकते हैं कहीं पे भी। और दोनों के एल एफ पी और यू एफ पी सभी लिख लेना, दोनों पॉइंट। इसका आप स्क्रीनशॉट लेके अवेयर के रखें, ये कहीं ना कहीं आपके ज़रूर काम आता है और ये इनके बीच के पैमानों का अंतर है। तो ये यू एफ पी और एल एफ पी क्या काम आएंगे, ये कन्वर्ट करने में, फार्मूला बनाने में कैसे काम आते हैं, वो अभी अपन देख रहे हैं। तो इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, आगे बढ़ें। देखो सब, हम्म, अब देखो किसी भी स्केल पर मापे गए तापक्रम को किसी दूसरी स्केल पर निम्न संबंध द्वारा बदला जा सकता है। तो किसी भी स्केल का पाठ्यांक माइनस एल एफ पी बटा U F P minus L F P, यानी कि दोनों का अंतर बराबर सभी पैमानों के लिए नियत होगा। यानी कि कैसे, देखो बताता हूँ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे बात की है केवल डिग्री Celsius और Fahrenheit के बीच की, ये जो फॉर्मूला जो आप देखते हो ना डिग्री Celsius से Fahrenheit में बदलने का ये फॉर्मूला है, तो ये फॉर्मूला भाई साहब आया कहाँ से, क्यों है, कैसे है, वो देखो। तो ये फॉर्मूला क्या कह रहा है देखो, किसी भी स्केल का पाठ्यांक, यानी डिग्री Celsius पे कोई भी अपने पाठ्यांक ले लिया, कितना भी ले लिया, इसलिए हम उसको किससे दर्शा दिया, सी से, ठीक है। माइनस एल एफ पी यानी कि लोअर सबसे लास्ट वाला जो वैल्यू था डिग्री Celsius में कितना था साहब, सी माइनस जीरो बटा U F P minus L F P यानी कि दोनों का अंतर, तो जीरो और सौ, तो सौ माइनस जीरो वो किसके बराबर होगा, वो ऐसे ही बराबर होगा चाहे आप कोई भी दूसरा पैमाना ले लो, किसके बराबर होगा, जैसे दूसरा ऐसा ही ऐसा नियम आप किसी और में लगाओ तो किस में लगाते हैं अपन, Fahrenheit में निकालते हैं, तो Fahrenheit में लिखो एफ माइनस उसका एल एफ पी कितना है बत्तीस बटा U F P minus L F P यानी कि दो सौ बारह माइनस बत्तीस, बत्तीस, ओके। तो इसको सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा, सी बटा हंड्रेड बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी। क्लियर। तो यही आपका फॉर्मूला होता है डिग्री Celsius से Fahrenheit में बदलने का। तो ये कहाँ से आता है, तो ये मेन फार्मूला ये है, तो आप इसको ध्यान रखें। इससे आप कोई भी स्केल को किसी से भी किसी में भी कन्वर्ट करने का फॉर्मूला बना सकते हो। जैसे हमने ये डिग्री Celsius और Fahrenheit का बनाया है, वैसा आप चाहे उसका बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको केवल उस पैमाने की एल एफ पी और यू एफ पी पता होनी चाहिए, आप निकाल सकते हैं। क्लियर। देखो साहब, अब इसको आगे ही सॉल्व करके एक और फार्मूला बना दिया जाता है। इसमें जीरो से जीरो काट के, इन दोनों को दो से काट के फाइनल फार्मूला बना दिया जाता है सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। तो हम जनरली ये भी काम में लेते हैं ताकि फटाफट सॉल्व हो जाए, कैलकुलेशन ईजी हो, है ना। तो ये फार्मूला भी काम में लिया जाता है। क्लियर। अब देखो आगे अपन इसके ऊपर आधारित कई क्वेश्चंस देखते हैं ताकि आपका सारा कन्फ्यूज़न अगर कुछ है तो क्लियर हो जाएगा। तो एक विनती आपसे है कि पहले आपने अभी देखा है उस हिसाब से आप खुद पेन कॉपी लेके बैठें और प्रयास करें, आपसे सवाल ज़रूर हो जाएगा। नहीं होता है या कोई कन्फ्यूज़न रहता है तो आप उसका सॉल्यूशन देखेंगे, है ना, वरना वीडियो पॉज करके आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। शुरू करें। देखो साहब, Celsius स्केल पर ताप का परम शून्य मान है, तो ये तो एकदम इजी है। परम शून्य ताप क्या होता है साहब, सभी को ध्यान है वैसे तो। ज़ीरो Kelvin को हम परम शून्य ताप का परम शून्य मान कहते हैं। इस पे क्या होगा, गैसों की सभी अणुओं की गति जो है उनकी एकदम थम सी जाएगी, अणुओं की गति रुक जाएगी, सब कुछ एकदम फ्रीज हो जाएगा भाई साहब और अस्तित्व ही नष्ट हो जाएगा। इसलिए परम शून्य मान संभव तो नहीं है, पर ये पूछ रहे हैं कि Celsius स्केल में क्या होगा, तो ज़ीरो माइनस, देखो अभी मैं डायरेक्ट बता देता हूँ पहले एक बार कि अब बात यहाँ क्या आ रही है, आपको Kelvin पैमाने से यानी कि ज़ीरो Kelvin से अब आपको किसमें कन्वर्ट करना है, डिग्री Celsius में, है ना। आपको पूछा किसमें है, Celsius स्केल में पूछा है। तो आप Kelvin से Celsius स्केल में कैसे बदलोगे? तो देखो अपन फॉर्मूला जो हमारा बेसिक फार्मूला है पहले वो लगाते हैं और फिर हम सीखेंगे कि डायरेक्ट कैसे करना है। देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम, किसी भी स्केल को वही बात C माइनस उसका एल एफ पी यानी कि ज़ीरो बटा सौ माइनस ज़ीरो बराबर वही बात Kelvin का के माइनस उसका L F P, L F P कितना है उसका दो सौ तिहत्तर बटा U F P minus L F P यानी कि तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर। क्लियर। तो ये कितना आ जाएगा, सी बटा हंड्रेड बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा तीन सौ तिहत्तर में से दो सौ तिहत्तर गया कितना आ जाएगा हंड्रेड, और हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा और आपका मेन फॉर्मूला क्या आ गया, सी बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर। कहने का मतलब अगर आपको डिग्री Celsius में टेम्परेचर दे रखा है और Kelvin में आपको निकालना है तो आप क्या करोगे साहब, तो इसको पक्षांतरण करके इधर ले जाएंगे और Kelvin में निकाल लेंगे। इतना तो जनरल हमको नॉलेज है, है ना। तो अब देखो आपको यहाँ पे अभी क्या काम पड़ रहा है, फॉर्मूला आपका कैसे बना ये समझ में आ गया है ना। फॉर्मूला कैसे बनाना है ये आपको आ जाना चाहिए ताकि आपको कुछ भी रटना नहीं पड़े, ठीक है साहब। तो यहाँ पे हमारा फॉर्मूला आ गया C बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर। अब आपके पास के में वैल्यू दे रखी है, है ना, तो C में हमको निकालनी है, तो C बराबर के में आपको दे रखी है ज़ीरो, ज़ीरो Kelvin है ना, माइनस दो सौ तिहत्तर, तो ज़ीरो माइनस दो सौ तिहत्तर तो सीधी सी बात है माइनस दो सौ तिहत्तर। अब दो चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। एक चीज़ कि फिक्स दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तिहत्तर नहीं होके अगर आपको एग्जैक्ट वैल्यू याद रखनी है तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह ये आपको ध्यान रखना है, पहली बात तो, है ना। डायरेक्ट दो सौ तिहत्तर नहीं होती है, वो दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच होती है, ये एग्जैक्ट वैल्यू है। तो कभी-कभी एग्जैक्ट वैल्यू भी पूछ ली जाती है, तो आपको दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच एग्जैक्ट वैल्यू याद रखनी है Kelvin वाले की, ठीक है। अब हमने क्या किया, फॉर्मूला कैसे बनाया समझ में आ गया। अब आपको डायरेक्ट भी याद रखना हो तो हमेशा अपन को आपको ध्यान है डिग्री Celsius से Kelvin बदलना होता है, हम क्या करते हैं दो सौ तिहत्तर जोड़ लेते हैं। तो ये फॉर्मूला कैसे आया, वही हमारा ये जो अभी फॉर्मूला हमने निकाला था C बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, तो आपको डिग्री Celsius में दे रखा है, Kelvin बदलना होता है, क्या करते हैं डिग्री Celsius प्लस दो सौ तिहत्तर पक्षांतरण करके इधर ले जाते हैं, है ना। यानी कि आपको जो ध्यान है वही है, फॉर्मूला हमने कैसे आया वो आपको यहाँ पे बताया है, क्लियर। और आप चाहें तो एग्जैक्ट याद रखें दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच होता है साहब, है ना, मेन वैल्यू ये है, ठीक। आगे देखें, देखो यहाँ पे देखो वही बात हो गई, Kelvin स्केल पर ज़ीरो डिग्री Celsius का सत्य मान है, है ना। यानी कि अब यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, डिग्री Celsius में दे रखा है, तो हमारा फॉर्मूला वही C बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, सी की जगह आपको अब क्या रखना है, ज़ीरो रखना है, तो ज़ीरो बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच भी लगा देवे क्योंकि यहाँ पे एडजैक्ट वैल्यू चाहिए। तो के बराबर कितना आ जाएगा, इधर ले जाएंगे तो माइनस का प्लस हो जाएगा, यानी कि प्लस का दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच Kelvin, है ना। तो दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच Kelvin ये क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े साहब, देखो सेंटीग्रेड स्केल पर एक वस्तु का ताप 30 डिग्री से बढ़ जाता है तो ताप में यह वृद्धि Fahrenheit स्केल पर होगी, है ना। यानी कि आपको डिग्री सेंटीग्रेड में दे रखा है साहब, और वो भी कितना दे रखा है, वस्तु का ताप 30 डिग्री से बढ़ जाता है, यानी कि आपको डिफरेंस दे रखा है, टेम्परेचर नहीं दिया है डायरेक्ट, आपको डिफरेंस दिया है कि सेंटीग्रेड स्केल पर एक वस्तु का ताप अगर 30 डिग्री बढ़ जाता है तो ताप में यह वृद्धि Fahrenheit में कितनी होगी, है ना। तो कुछ मूर्ख प्राणी क्या कर लेंगे साहब, बुरा मत मानना, कुछ मूर्ख प्राणी क्या <laughs> ऐसा कर लेंगे कि 30 डिग्री Celsius को सीधा सीधा वो किस में कन्वर्ट कर देंगे, Fahrenheit में। और वो ऑप्शन आपको कहीं ना कहीं दिया भी होगा, सामने वाले को पता है कि ये गलती बच्चे ज़रूर करेंगे, तो वो गलती करोगे और गड़बड़ हो जाएगी, है ना। इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़े कि वो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, है ना। इसलिए कुछ जल्दीबाजी में गलती कर देंगे कि 30 डिग्री Celsius दे रखा है, Fahrenheit में पूछा है, तो फटाफट से चलो फार्मूला लगाओ और कर लो, है ना। तो ऐसी गलती ना करें, आपको अंतर दे रखा है, आपको वृद्धि पूछी है कि Fahrenheit स्केल में वो वृद्धि कितनी होगी, तो वो कैसे करेंगे, लगाओ दिमाग। देखो क्या करेंगे, थोड़ा सा आपने गणित पढ़ा हो तो बेसिक सी गणित लगा रहे हैं अपन यहाँ पे कि 100 डिग्री Celsius का अंतर होता है, 100 डिग्री Celsius का अंतर होता है तो Fahrenheit में कितना अंतर होता है, 180 डिग्री Fahrenheit का, है ना। डिग्री Celsius पैमाने में 100 माइनस जीरो करोगे तो कितने का अंतर आएगा, 100 का। लेकिन Fahrenheit में 212 माइनस बत्तीस करोगे तो कितने का अंतर आएगा, 180 का, है ना। तो 100 डिग्री Celsius अंतर किसके बराबर होता है, 180 डिग्री Fahrenheit के अंतर के बराबर। तो अगर 1 डिग्री Celsius की बात करूँ, 1 डिग्री Celsius के अंतर की बात करूँ तो किसके बराबर आएगा वो, 180 बटा सौ के। और वैसे ही अभी यहाँ पे आपको क्वेश्चन में कितना दे रखा है, 30 डिग्री, है ना। तो 30 डिग्री Celsius के अंतर की बात करूँ तो वो किसके बराबर आएगा, तो 180 बटा सौ इंटू तीस के। क्लियर। गणित में ऐसे सवाल करते थे ना, बस वैसा ही किया है यहाँ पे। तो क्या करोगे, दो जीरो से दो जीरो कट गए, अठारह तिया कितना आ गया, चौपन डिग्री Fahrenheit. देखो ऑप्शन, तो चौपन डिग्री Fahrenheit डी। क्लियर। इसलिए क्या पूछा है सवाल में, थोड़ा ध्यान देवें, जल्दबाजी ना करें, है ना। यदि एक वस्तु का ताप 140 डिग्री Fahrenheit है तब इसका ताप सेंटीग्रेड में होगा। अब यहाँ पे तो सीधा सीधा फार्मूला लगाना है, Fahrenheit से आपको किसमें बदलना है, सेंटीग्रेड में बदलना है। करो प्रयास।
फॉर्मूला कैसे आया है ये सभी को ध्यान हो गया है ना, बताया मैंने Fahrenheit से डिग्री Celsius में और डिग्री Celsius से Fahrenheit में बदलना हो तो फॉर्मूला कैसे निकाला था, है ना। तो फॉर्मूला लिख देता हूँ मैं, सी बटा पाँच एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। क्लियर? ये फॉर्मूला कैसे आया ये ध्यान रखें, ताकि आपको कभी सपोज ज़िंदगी में फॉर्मूला भूल भी जाएं तो फॉर्मूला कैसे आया वो हमको ध्यान होगा, तो उससे हम किसी भी का फॉर्मूला अपन आप, आप निकाल लेंगे, है ना। तो सी बटा पाँच बराबर आपको Fahrenheit में कितना दे रखा है, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस माइनस बत्तीस बटा नौ, तो कितना आ जाएगा साहब, सी बटा पाँच बराबर ये आ जाएगा, कट जाएगा और ये आ जाएगा नौ से कट के बारह, है ना। तो सी बराबर आ जाएगा ये साठ, तो सी बराबर आ गया साहब साठ डिग्री Celsius. देखो ऑप्शन साठ डिग्री Celsius, क्लियर है ना। कैलकुलेशन तो एकदम इजी सी है, छोटा मोटा गुणा भाग तो आप कर लेंगे। एच टू ओ का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? यहाँ पे भी थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाली बातें हैं, मतलब जल्दबाजी में गलती करने वाला यहाँ पे संभावना बिल्कुल करेगा, है ना। तो यहाँ पे आप ध्यान रखें, जल्दबाजी में गलती ना करें। अभी सभी को ध्यान होगा कि चार डिग्री Celsius पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है, ये सभी को ध्यान है, है ना। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, चार डिग्री Celsius, वो ये रहा चार डिग्री, ठोको, गलत हो जाएगा मालिक, क्योंकि यहाँ पे आपको पैमानों का ध्यान देना है। यहाँ पे आपको Fahrenheit में दे रखा है, है ना, और आपको क्या ध्यान है, चार डिग्री Celsius पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो आपको डिग्री Celsius से Fahrenheit में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो करो, वही फार्मूला लगाना है। देखो फार्मूला वही, सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। यहाँ पे सी आपको पता है कितना दे रखा है, चार डिग्री Celsius दे नहीं रखा है, के रखा है, तो ये भी आपको ध्यान होना चाहिए कि चार डिग्री Celsius पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है, है ना। इसी गुण के कारण बर्फीले प्रदेश में भी बर्फ़ ऊपर जम जाती है, लेकिन नीचे पानी का घनत्व अधिक होने के कारण नीचे उसमें मछलियाँ जिंदी रहती हैं, है ना। ये सभी ने वैसे पढ़ रखा होगा। तो चार बटा, ये सी की जगह पर रख देंगे चार, चार बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। बस सॉल्व करो इसको, नौ इधर ले जाओ, कितना आ जाएगा एफ माइनस बत्तीस बराबर कितना आ जाएगा ये नौ छः छत्तीस बटा पाँच, है ना। तो एफ बराबर आ जाएगा ये छत्तीस बटा पाँच आ जाएगा आपका, और जोड़ देंगे थर्टी नाइन पॉइंट टू, है ना। तो ऑप्शन देखो ये आ गया आपका thirty nine point two degree Fahrenheit. Clear? जोड़ बाकी गुणा भाग तो कर लेंगे, थोड़ा सा आगे बढ़े। देखो साहब, Fahrenheit स्केल पर परम शून्य ताप का मान है। Fahrenheit स्केल पर परम शून्य ताप का मान है, यानी कि इनडायरेक्टली आपको क्या करना है, परम शून्य ताप आपको मालूम है जीरो Kelvin, है ना, लेकिन Fahrenheit में आपको मालूम नहीं है, तो Fahrenheit में आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा जीरो Kelvin को। क्लियर? तो Kelvin से Fahrenheit में कैसे बदलेंगे, लगाओ दिमाग।
देखो यहाँ पे सवाल करने के दो तरीके हो सकते हैं। या तो आप पहले Kelvin को आपको डिग्री Celsius में बदलना आपको पता है, है ना, दो सौ तिहत्तर जोड़ना और दो सौ तिहत्तर घटाने वाला जो फॉर्मूला हमने निकाला था, तो उससे आप Kelvin से पहले डिग्री Celsius में कन्वर्ट कर लो और डिग्री Celsius से Fahrenheit के लिए आपको फॉर्मूला अभी अपने किए दो सवाल, तो वैसा कर सकते हो, या तो ये कर सकते हो, है ना, या फिर आप डायरेक्ट फार्मूला निकाल के और डायरेक्ट Kelvin से Fahrenheit में डायरेक्ट भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो आप डिग्री Celsius से कन्वर्ट करके Kelvin में कर, आ, Kelvin को डिग्री Celsius से और फिर उसको Fahrenheit में करने वाला आप करके देखना। मैं यहाँ पे डायरेक्ट कैसे फार्मूला निकलता है वो वाला बता देता हूँ, ठीक है। देखो वही फार्मूला आप कैसे निकालते हो, F minus L F P, है ना, तो Fahrenheit की कितनी होती है बत्तीस बटा दोनों का अंतर, तो दो सौ बारह माइनस बत्तीस कितना आता है भाई साहब, एक सौ अस्सी बराबर। सेम वैसा ही यहाँ पे आपको करना है Kelvin में, के माइनस उसकी एल एफ पी कितनी है दो सौ तिहत्तर बटा दोनों का अंतर तीन सौ तिहत्तर माइनस दो सौ तिहत्तर एक सौ, ठीक। हाँ चले जाओ भाई। हाँ देखो जीरो से जीरो कट गया, दो से ये कट गया, दोनों अठारह पाँच, तो आपका फॉर्मूला क्या बन गया भाई, माई एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। ये फार्मूला डायरेक्ट किसी को अगर याद रखना हो तो भी रख सकता है, और मैं तो कहूँगा याद ना रखें, बेसिक सा आपको ध्यान है तो उससे निकालो कि फार्मूला कैसे आता है, है ना। बस अब इसके अंदर आपको क्या करना है, जीरो Kelvin को Fahrenheit में बदलना है, इसका मतलब के की जगह आपको क्या रखना पड़ेगा, जीरो। तो देखो इस फार्मूले में मैं के की जगह क्या रखता हूँ, जीरो, तो एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर जीरो माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, वो काट दिया आपने, है ना। तो कितना आ गया साहब, एफ बराबर कितना आ जाएगा, दो माइनस का दो सौ तिहत्तर बटा पाँच इंटू नौ, और एफ माइनस का बत्तीस इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का बत्तीस। तो ये हम गुणा भाग गुणा काट करेंगे, मार काट करेंगे और उसके बाद निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, लगभग four fifty nine point something कुछ आएगा, फोर सिक्स ऐसा, है ना। तो माइनस का four fifty nine point something आएगा। तो आपका ऑप्शन देखो साहब क्या, हाँ तो ऑप्शन लगभग फोर फिफ्टी नाइन यानी कि फोर सिक्सटी के आसपास आ रहा है, यानी कि सी आपका आंसर है माइनस का four sixty degree Fahrenheit. Clear. कभी कभी होता है कि पॉइंट में एकदम फिक्स वैल्यू ना देके आपको, मतलब पॉइंट में है तो आप चार सौ उनसाठ पॉइंट चार समथिंग आ रही है, तो इन्होंने राउंड फिगर चार सौ साठ दे दिया, है ना। इसलिए इसमें आपको भिड़ना नहीं है कि यार ऐसा कैसे हो गया। थोड़ा कभी क्या होता है बेसिक वैल्यू आसपास का राउंड फिगर दे दिया जाता है तो वो आपका ऑप्शन सही होता है, ठीक है। आई होप कंफ्यूजन कन्वर्ट करने से संबंधित क्लियर हो गया होगा, फॉर्मूला कैसे आता है, उसको कैसे लगाना है, सब क्लियर हो गया होगा। बाकी आप नहीं आया हो तो कुछ भी वापस पार्ट वो पार्ट रिवाइज करके वापस देख सकते हैं और ख़ुद एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। बस पढ़ते रहो, मस्त रहो, खुश रहो। बहुत बहुत धन्यवाद।